नमस्कार मित्रों, ये एक छोटा सा लाइव वीडियो मैंने बनाया है क्योंकि मैटर थोड़ा अर्जेंट है। जो 24 जुलाई की इवेंट है, मैं उसको कम्प्लीटली बायकॉट कर रहा हूँ, क्योंकि ये एक विदेशी वेबसाइट है george Soros का वर्ल्ड वाइड डेमोन्स्ट्रेशन। वो george Soros का वेबसाइट है और उसने ये तारीख तय की है। और आप देखो कि इंडिया के लिए यदि कोई तारीख अच्छी है तो वो संडे होगा, 25 जुलाई है या कोई भी संडे। तो पहले तो मेरा दूसरा तो सैटरडे वो इंडिया के लिए वैसे भी सूट नहीं करता, लेकिन इस तरह का कि भाई george Soros के वेबसाइट वर्ल्ड वाइड डेमोन्स्ट्रेशन ने बोला सैटरडे को करना है इसलिए सैटरडे को करना है। उसके साथ दूसरे भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आप इनके इन लोगों से पूछ लो, ये अवेकन लोगों से, कि तीन चार सवाल पूछ लो कि वो Mauritius treaty को क्यों सपोर्ट करते हैं। Mauritius treaty को सपोर्ट करना यानी बिल गेट्स को सपोर्ट करना। Mauritius treaty क्या कहती है कि गोरा यदि भारत में कैपिटल इन्वेस्ट करता है और इनकम का पैसा कमाता है तो उस पर इनकम टैक्स ज़ीरो लगेगा। ये था Mauritius treaty up to 2017 और अब क्या है कि उसके इनकम टैक्स लगेगा zero to seven and half percent. जबकि भारतीय पे कितना इनकम टैक्स लगता है यदि वो भारत में पैसा इन्वेस्ट करके कमाता है तो 25 परसेंट से 35-40 परसेंट तक जा सकता है। तो साफ साफ है कि ये जो ट्रीटी है वो बिल गेट्स जैसे लोगों को, रॉथस्चाइल्ड जैसे लोगों को, को अनएथिकली फेवर कर रही है। तो ऐसी ट्रीटी को ये अवेकन लोग सपोर्ट करते हैं। ऊपर से भारत में media में जो एफडीआई आ रहा है, media में जिसकी वजह से ये जो पूरा नॉनसेंस खड़ा हो गया, प्लानडेमिक या जो भी बोलते हैं, वो क्यों खड़ा हुआ? क्योंकि media में एफडीआई आने दिया, हॉस्पिटल में आने दिया, pharma में एफडीआई आने दिया, फूड में, एग्रीकल्चर में, फार्म सेक्टर में। तो कोई भी आदमी यदि सचमुच बिल गेट्स का विरोधी है, एक परसेंट भी विरोधी है, तो वो Mauritius treaty को विरोध करेगा और वो media, pharma, medicine, hospital, food, इसमें भी एफडीआई को विरोध करेगा। लेकिन आप, आप अवेकन लोगों से खुद पूछ लो, मैं उनके बारे में बोलूं उससे बजाय बेटर है आप पूछ लो कि वो एफडीआई को सपोर्ट करते हैं और साथ में Mauritius को भी सपोर्ट करते हैं। क्यों? क्योंकि वर्ल्ड वाइड डेमोन्स्ट्रेशन ने उनको बोला है कि ये दो चीज़ों पे आपको, आपको सपोर्ट करना है। तो हम पूरा जो भारत में ये झमेला खड़ा हुआ है फोर्स वैक्सीनेशन का, Lockdown का, वो विदेशियों की वजह से हुआ है।
और विदेशी तय करेगा कि हमको प्रोटेस्ट कैसे करना है और कब करना है। मतलब विदेशियों का ऑलरेडी हम आधी गुलामी तो झेल रहे हैं, आधी से ज़्यादा शायद, और बाकी कोई कसर बची हो कि प्रोटेस्ट डेट डिसाइड करनी है, वो भी इन्होंने विदेशियों पे छोड़ दी, गोरों पे छोड़ दी। तो पहले तो मैं लॉकडाउन का विरोधी हूँ, मैं फोर्स वैक्सीनेशन का विरोधी हूँ, वो सब आपको पता है कि मैंने तो अप्रैल 2020 में लॉकडाउन हटाओ के लिए कैंपेन शुरू किया था। फिर आपको मेरी कैंपेन मेथड नहीं पसंद आती है, ठीक है, आप अपनी कैंपेन मेथड से करो। मैंने Mauritius treaty के खिलाफ 2008 में 2010 में अखबार में एडवर्टाइज दी है 2015 में दी है, पीएम को ओपन लेटर लिखे हैं, चार ट्वीट भेजे हैं। इन लोगों ने कोई ओपन लेटर नहीं लिखा पीएम को Mauritius treaty खत्म करने के लिए, एफडीआई खत्म करने के लिए। मैंने एफडीआई भी खत्म करने को बोला है। और सबसे ज़्यादा इन्होंने भारत में से यूट्यूब, फेसबुक को हटाने की कोई मांग नहीं रखी, कोई ओपन लेटर नहीं लिखा प्रधानमंत्री को। और इनमें से जो कथित राजीव दीक्षित जी के कथित अनुयायी है, वो अपने आप को बोलते हैं राजीव दीक्षित जी के समर्थक या जो भी बोलते हैं, वो भी Mauritius treaty का सपोर्ट करते हैं, वो एफडीआई का सपोर्ट करते हैं। यूट्यूब को भारत में से नहीं निकालना चाहिए, फेसबुक को भारत में से नहीं निकालना चाहिए, इस तरह की बातें करते हैं। तो आप और दूसरा बिहेवियर देखो कि भारत में इतनी सारी समस्याएँ हैं आज की तारीख में, फोर्स्ड वैक्सीनेशन, लॉकडाउन, मास्क, तो इन तीनों में सबसे ज़्यादा परेशान देने वाली कौन सी समस्या है? तो मैं कोई कहेगा फोर्स लॉकडाउन, कोई कहेगा लॉकडाउन, कोई कहेगा फोर्स वैक्सीनेशन। दूसरे नंबर पे तो कोई कहेगा फोर्स वैक्सीनेशन, लॉकडाउन। लेकिन दुनिया का कोई भी, भारत का कोई भी आदमी ले लो तो वो मास्क को तीसरे नंबर पे डालेगा। तो पूरी उल्टी प्रायोरिटी लिस्ट चल रही है। तो ये नाटक नौटंकी बहुत आसानी से समझी जा सकती है। और इसके बारे में मैं और डिटेल में बताऊंगा कि पुलिस को जब आदेश दिया जाता है कि इनको सिर्फ अरेस्ट करना है, पिटाई नहीं करनी है, तब पुलिस सिर्फ अरेस्ट करती है, पिटाई नहीं करती है। मैं बहुत बार पुलिस को झेल चुका हूं, मुझे पर्सनल एक्सपीरियंस है गुंडों का, पुलिस का, सबका पर्सनल लेवल का एक्सपीरियंस है मुझे। मैं आपको बता दूं कि जब उनको ऊपर से ऑर्डर आता है कि इनको अरेस्ट नहीं करना है, पिटाई करनी है, अरेस्ट करना है या पिटाई दोनों करनी है, तो वो इस तरह से करते हैं, यानी ऊपर से ऑर्डर था कि पिटाई नहीं करनी है, सिर्फ अरेस्ट करना है। तो कंट्रोल्ड opposition के सारे लक्षण यहां पे दिख रहे हैं और साफ-साफ दिख रहा है कि पूरा मुद्दा, मतलब ये जो जड़ में बिल गेट्स की ताकत कहां से आ रही है, रॉथस्चाइल्ड की ताकत भारत में, उसकी जड़ क्या है? उसकी जड़ Mauritius treaty है, उसकी जड़ एफडीआई है।
तो जो आदमी एफडीआई का समर्थन करता है, Mauritius treaty का समर्थन करता है और ऊपर से दो चार बिल गेट्स को दिखाने के लिए गालियाँ दे दी, वो वास्तव में बिल गेट्स का विरोधी नहीं है। वो सिर्फ़ आपको, आपके सामने नाटक कर रहा है बिल गेट्स का विरोधी होने का। यदि वो असली विरोधी होता तो जड़ काटने की कोशिश करता, यानी कि एफडीआई खत्म करने की कोशिश करता, Mauritius treaty खत्म करने की कोशिश करता, और वो तो इनका कोई वो तो इनके एजेंडा में मेंशन भी नहीं आता। मैं कहता हूँ कि Mauritius treaty के ये लोग यदि ईमानदार होते तो खुल के Mauritius treaty का समर्थन करते, खुल के एफडीआई का समर्थन करते, लेकिन वो अपने समर्थकों को बताते भी नहीं है कि वो Mauritius treaty के समर्थक है और वो एफडीआई के समर्थक है। देखो, सवाल सिर्फ़ इतना नहीं है कि वो Mauritius treaty और एफडीआई के समर्थक है, वो लोगों से इस बात को छिपाते हैं कि एफडीआई और एफडीआई इन media, खास करके FDI in media, FDI in pharma, FDI in hospital और Mauritius treaty ने ये Lockdown और फोर्स वैक्सीनेशन जैसी भयंकर समस्या को खड़ा करने में कितना बड़ा रोल प्ले किया है, ये बात की इंफॉर्मेशन भी आप तक नहीं दे रहे हैं। तो मुझे तो पहले से ही डाउट था, अब तो डाउट अब अब साफ साफ दिख रहा है। और फाइनली जब कोई कहे कि भाई विदेशी तय करेगा कि मैं भारत में कौन सी तारीख को प्रोटेस्ट करूँगा, विदेशी यानी वर्ल्ड वाइड डेमोन्स्ट्रेशन तो विदेशी वेबसाइट है, वो तो दिख रहा है और george Soros के आदमियों का है, ठीक है, तो वो यदि डिसाइड करे कि कब प्रोटेस्ट करना है तो यहाँ पे साफ-साफ मुझे दिख रहा है। ये मेरा ओपिनियन मान लो या आपको जो भी देखना है, तो आपको इन, आप उनसे सवाल पूछ लो कि एफडीआई के बारे में आपका क्या स्टैंड है, FDI in media, FDI in pharma, FDI in hospital, FDI in food और दूसरा एफडीआई इन फार्म सेक्टर। दूसरा उनका Mauritius treaty पे क्या उनका ये स्टैंड है, और इस ये सवाल, और दूसरा जो वेबसाइट का मालिक है अवेकन इंडिया डॉट कॉम, उनको बोल दो कि वेबसाइट को मालिक को बोलो कि वेबसाइट की हुए इस रजिस्ट्री पे मालिक का नाम डाल दे, बस इतना बोलो कि उसके बाद आप मेरे को क्वेश्चन ही नहीं पूछोगे कि ये आदमी किसका एजेंट है, बिल गेट्स का या रॉथस्चाइल्ड का या george Soros का, आप मेरे को सवाल पूछ, पूछने ही नहीं आओगे। आप मुझसे कोई सबूत नहीं मांगोगे, आप मुझसे कोई सवाल नहीं पूछोगे। जैसे ही हुईज रजिस्ट्री पे आप उसका नाम देखोगे, आपको सारे सवाल के जवाब मिल जाएँगे। तो मैंने इसमें एक लिंक दिया है जिसमें मैंने बहुत सारे डिटेल पॉइंट्स रखे हैं। मैंने आज जो फेसबुक पोस्ट डाली उसमें कुछ और डिटेल पॉइंट्स मैं रात को डालूँगा। तो बस इतना ही मेरा मानना था कि 24 जुलाई 2021 को शनिवार को जो विदेशी वेबसाइट द्वारा इवेंट ऑर्गेनाइज की गई है, विदेशी वेबसाइट यानी ये वर्ल्ड वाइड डेमोन्स्ट्रेशन, मैं संपूर्णतया उसका बायकॉट कर रहा हूँ। मैं Lockdown के खिलाफ हूँ, मैं फोर्स वैक्सीनेशन के खिलाफ हूँ, मुझे इनका कोई सर्टिफिकेट नहीं चाहिए। मैं हूँ, मैंने अभी तक वैक्सीन नहीं लिया, ना सर्टिफिकेट बनवाया है, ना ही लेने वाला हूँ, सिवाय के पुलिस वाला कनपटी पे बंदूक रख दे तब की बात तब देखी जाएगी।
पर और मुझे काफ़ी नुकसान भी हुआ है, मैं ट्रैवल नहीं कर पा रहा, मेरा बिजनेस लॉस भी हुआ है, उसके बावजूद भी मैंने ना वैक्सीन लिया ना सर्टिफिकेट बनवाया। तो मैं फोर्स्ड वैक्सीनेशन का विरोधी हूँ और लॉकडाउन का अप्रैल 2020 से ख़त्म लॉकडाउन हटाओ की मूवमेंट कर रहा हूँ, वो आप सबको पता है। पर इस पर्टिकुलर इवेंट का, क्योंकि इसमें पीछे आगे पीछे ऊपर नीचे चारों तरफ इसमें विदेशी ही विदेशी पड़े हैं, इसलिए इस इवेंट का मैं बहिष्कार कर रहा हूँ। धन्यवाद।